जो scabies होता है ये एक तरीके का पैरासिटिक इन्फेक्शन होता है जो कि skin की कंडीशन होती है, skin की बीमारी होती है। इसमें बहुत ज़्यादा जो कंडीशन होती है, इसमें जो अफेक्टेड एरिया होता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा खुजली होती है, पैचेस होते हैं और ये बरोइंग माइट्स होते हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटे छोटे माइट्स होते हैं जिसको कि जो कि Sarcoptes scabiei इनका नाम होता है, इसके द्वारा ये होते हैं। और जो कंडीशन है उसमें चकत्ते पड़ जाते हैं, उसमें बरोइंग ट्रैक जैसी अपीयरेंस नज़र आता है। आम बोलचाल की भाषा में इस कंडीशन को खाज भी कहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि ये जो कंडीशन होती है इसमें बहुत ज़्यादा खुजली होती है, बहुत ज़्यादा itching होती है और जो ये कंडीशन होती है और नाइट टाइम पे इसकी वर्सनिंग ज़्यादा हो जाती है, मतलब उस टाइम पे जो इच करने की या खुजली करने की इच्छा होती है और भी ज़्यादा होने लगती है। जो इन्वॉल्व skin होती है उसका जो अपीयरेंस होता है वो उसमें एक बरोइंग ट्रैक जैसा एक अपीयरेंस होता है, वो इसका एक टिपिकल फीचर होता है। और ये मैंने अभी बताया था कि ये बहुत ही जल्दी एक से दूसरे व्यक्ति में फैलता, हाईली कंटेजियस बीमारी होती है। तो जब इसका इलाज किया जाता है, जब डॉक्टर जो व्यक्ति जो उसका मरीज़ है, scabies का जो मरीज़ है, जो उस व्यक्ति का जब इलाज करते हैं तो रिकमेंड करते हैं कि जो भी इस व्यक्ति के फैमिली मेम्बर्स हैं, जो पूरा परिवार है या फिर जो भी लोग उसके क्लोज कॉन्टैक्ट में, यानी कि पूरा जो कॉन्टैक्ट ग्रुप है उस पर्सन का, उन सब का इलाज होना ज़रूरी होता है। तो जो ये कंडीशन है, हालांकि ये ट्रीटेबल है और अच्छे से इसका treatment हो भी जाता है। कुछ टॉपिकल मेडिकेशंस होते हैं, दवाइयाँ होती हैं लगाने के लिए जो आती हैं, कुछ खाने के लिए भी होती हैं, और लेकिन इनिशियली हम जो लगाने वाली दवाइयाँ होती हैं, क्रीम्स होते हैं, ऑइंटमेंट्स होते हैं, उनके इस्तेमाल से ही इस बीमारी को ठीक कर दिया जाता है। हालांकि जो खुजली की समस्या होती है वो हो सकता है कि एक लंबे समय तक प्रेजेंट रहे और उसके बाद ही खुजली की समस्या भी जाए, लेकिन जो जो क्रीम्स हैं, मेडिकेटेड क्रीम्स होती हैं कुछ, उनके इस्तेमाल से इस कंडीशन को ट्रीट किया जा सकता है। इसीलिए अगर ऐसा कोई भी लक्षण है जिसके बारे में हम अभी बात करेंगे, ऐसा कोई भी अपीयरेंस अगर आपको लगता है कि scabies हो सकता है, तो उसको अपने डॉक्टर से ज़रूर उसके बारे में कंसल्ट करना चाहिए। तो इसके जो लक्षण हैं जिसके बारे में मैंने अभी बताया था आपको कि इसमें बहुत ज़्यादा खुजली होती है, चकत्ते पड़ जाते हैं और जो खुजली होती है मतलब बहुत ज़्यादा इंटेंस उसको करने की फीलिंग होती है, जिसकी वजह से कई बार क्या होता है कि सेकेंडरी जो इन्फेक्शंस होते हैं उनके होने के भी चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि जब हम स्ट्रांगली इच करते हैं तो जो skin है अफेक्टेड वहाँ पे और ज़्यादा ब्रेकडाउन होता है, जिसकी वजह से सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस भी होने के चांसेस होते हैं। तो पहला जो लक्षण है वो तो यही है कि बहुत ज़्यादा इंटेंस इच्छा होती है खुजली करने की जो अफेक्टेड एरिया है वहाँ पे, और ये जो कंडीशन है नाइट टाइम पे और ज़्यादा वर्स हो जाती है। उसके अलावा थिन इरेगुलर बरो ट्रैक्स भी फॉर्म हो जाते हैं और टाइनी ब्लिस्टर्स और बम्प्स बन जाते हैं, क्योंकि जो माइट होता है वो इसी तरीके से वो जो बरोइंग उसका नेचर होता है इसी तरीके से वो skin में एंटर करता है, जिसकी वजह से ये जो टिपिकल अपीयरेंस होता है वो नज़र आता है। अच्छा, जो माइट्स इसमें इन्वॉल्व हैं वो microscopic mites होती हैं, वो नेकेड आई से नज़र नहीं आते हैं। तो ये तो थे जो इसके कॉमन लक्षण हैं। अब ये कहाँ कहाँ पे हमारे शरीर को इन्वॉल्व कर सकता है। हालांकि ये जो हमारे skin फोल्ड्स होते हैं, हमारे शरीर में जहाँ भी skin फोल्ड्स होते हैं वहाँ पे इसके होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं। तो कौन-कौन से ऐसे कॉमन एरियाज हैं हमारे बॉडी में जहाँ पे इसके होने के चांसेस हैं, एक बार उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो उंगलियों के बीच में हो सकता है, आर्मपिट में हो सकता है, उसके अलावा जो वेस्ट लाइन होता है, वेस्ट का जो फोल्ड होता है वहाँ पे हो सकता है, ब्रेस्ट फोल्ड्स में हो सकता है। उसके अलावा जो कोहनियाँ होती हैं, यानी कि जो कोहनियों का अंदर का हिस्सा होता है, इनर एल्बोज होते हैं, वहाँ हो सकता है। रिस्ट एरिया में, यानी कि जो कलाइयाँ हैं वहाँ के जो फोल्ड्स होते हैं वहाँ पे हो सकता है। उसके अलावा नीज़ यानी कि घुटनों के आसपास होता है, बटक्स के फोल्ड्स में हो सकता है, जो मेल जेनिटल एरियाज़ के फोल्ड्स हैं वहाँ पे हो सकता है, और जो पैर के सोल्स होते हैं, तालू जो होता है पैर का, वहाँ पे भी ये हो सकता है। वहीं पे जो छोटे बच्चे होते हैं उनके स्कैल्प में हो सकता है, उसके अलावा हाथ के फोल्ड्स में, पैर के फोल्ड्स में, पैर के तालू में, हाथ के जो पाम हिस पाम का हिस्सा होता है, इन सारी जगहों पे ये हो सकता है। तो अगर इस तरीके के कोई भी साइंस और Symptoms आपको नज़र आते हैं, आपको समझ आते हैं, तो आपको समय बिल्कुल बर्बाद नहीं करना चाहिए। अर्ली स्टेज में किसी भी प्रॉब्लम का अगर हम Treatment करते हैं तो बेटर होता है, नहीं तो जब उसकी वर्सनिंग होने लगती है, जब उसकी Severity बढ़ने लगती है किसी भी बीमारी के, not just scabies, तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है ट्रीट और मैनेज करना भी। तो कोशिश करना चाहिए जब भी हमें किसी बीमारी के लक्षण और Symptoms समझ आते हैं कि ये नॉर्मल से डेविएटेड है, तो हमें उसके बारे में अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। अब बहुत सारे ऐसे skin कंडीशंस होती हैं जिसमें कि जैसे कि मैंने अभी scabies में बताया कि टाइनी बम्प्स होते हैं, ब्लिस्टर्स होते हैं, skin itching होती है, तो बहुत सारे और भी ऐसे skin कंडीशंस हैं लाइक एटॉपिक डर्मेटाइटिस है, और भी बहुत सारे ऐसे कंडीशंस हैं जिसमें कि सेम फीचर हो सकता है, लाइक आपकी itching हो सकती है या फिर बम्प्स हो सकते हैं, ब्लिस्टर्स हो सकते हैं, लेकिन हमें शायद उसको समझने में थोड़ा दिक्कत होता है क्योंकि हर एक प्रॉब्लम का, हर एक बीमारी का एक टिपिकल रिप्रेजेंटेशन या टिपिकल फीचर होता है जो कि हमारे डॉक्टर ही आसानी से समझ सकते हैं। तो इस सारी चीज़ों को डिफ्रेंशिएट करने के लिए कि एग्जैक्ट क्या प्रॉब्लम है, हम अपने डॉक्टर से जब संपर्क करते हैं तो वो ही बताते हैं, क्योंकि जो itching की समस्या है, मान लीजिए आप ओवर द काउंटर मेडिसिन को लेकर उसको आप ठीक कर देते हैं, लेकिन जो scabies की एग्जैक्ट प्रॉब्लम है वो किसी ऐसे बीमार दवाई से ठीक नहीं होगी। इसके लिए आपको डॉक्टर का कंसल्टेशन करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर हम इसके कॉम्प्लिकेशन के बारे में बात करें तो सबसे पहले तो मैंने आपको जो बताया था कि अगर हम बहुत ज़्यादा बुरी तरह से खुजली करते हैं या इच करते हैं तो वहाँ पे ब्रेकडाउन हो जाता है skin का और वहाँ पे सेकेंडरी इन्फेक्शन हैं, कई सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हैं, उनके होने के भी चांसेस होते हैं, लाइक इम्पेटिगो हो सकता है। उसके अलावा ये कंडीशन उन लोगों में और ज़्यादा सिवियरली हो सकता है और ज़्यादा चांसेस होते हैं होने के जिन लोगों की इम्यूनिटी वीक है, लाइक एच आई वी का पेशेंट है या फिर ओवरऑल इम्यूनिटी कम है जिसकी, उसके उनमें ये जो प्रॉब्लम है होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ जो भी क्रिटिकली इल पेशेंट्स होते हैं, जो कि बहुत टाइम से हॉस्पिटलाइज्ड हैं, ऐसे लोगों में भी ये कंडीशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और उसके अलावा जो ओल्डर पीपल होते हैं और हॉस्पिटलाइज्ड होते हैं, नर्सिंग होम्स में होते हैं, वहाँ पे भी ये कंडीशन होने के चांसेस काफ़ी होते हैं। उसके अलावा इसका एक और कॉम्प्लिकेशन होता है, एक तो नॉर्मल scabies हैं, साथ ही साथ एक अगर ये और ज़्यादा इसकी Severity बढ़ जाती है, अगर लार्जर एरियाज़ को कवर कर लेते हैं तो crusted scabies हो जाते हैं, जिसको ट्रीट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सीवियरली जो बॉडी है उसको अफेक्ट कर देते हैं। तो ये तो थे वो सारे लक्षण और रिप्रेजेंटेशंस जो कि हमें scabies की कंडीशन में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा किस तरीके से हम इसको ट्रीट कर सकते हैं, किस तरीके से हम इसको मैनेज कर सकते हैं, इसके लिए हमारा दूसरा वीडियो जिसको देखना आप बिल्कुल ना भूलें, उसको भी आप ज़रूर देखें। तो आज के वीडियो में जहाँ पे हमने scabies के बारे में जो जनरल डिस्कशन है वो किया, उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और उसके अलावा भी आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं, किसी तरीके की और भी कुछ जानकारी आप जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद।